हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो देखिए, आज दिन है शुक्रवार और टाइम हो रहा है दस बज रहे हैं सुबह के। और देखिए, जो मेरा काम है अभी ख़त्म नहीं हुआ है। आज हस्बैंड जी तो जॉब आप सबको पता है वो जाने लग गए हैं, तो उनकी तबीयत अब थोड़ी ठीक है, तो खाना सुबह ही बन जाता है। अब खाना बन बनाया था मैंने आज आलू गोभी मटर की सब्ज़ी और रोटी, और वो जो हैं लेकर वो चले गए हैं। और अब जो मैं धो रही हूँ, घर की साफ़ सफाई कर रही हूँ और धो रही हूँ बर्तन। बर्तन जो है, बर्तन मैं गर्म पानी से धो रही हूँ इसलिए क्योंकि आप सबको पता है कि ठंड बहुत बढ़ गई है और जो सिंटेंक का पानी है वो जो बहुत ठंडा हो जाता है और उसमें हाथ भी नहीं डाले जाते हैं। तो इसी वजह से मैंने छोटा सा ये टप लिया हुआ है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी मिला के रख लेती हूँ हल्का गुनगुना करके। और मैंने बर्तन जो हैं धो लिए हैं और मेरे जो बर्तन सारे धुल गए हैं। अब मैं साफ़ कर रही हूँ गैस। गैस की सफाई कपड़े से साफ़ करने से अच्छा है मैं गैस को मांज देती हूँ, जैसे मैं बर्तन मांजती हूँ। तो <clears throat> मैंने गैस को मांज, अब देखिए मैं कर रही हूँ गैस की सफाई। और गैस को मैं मांज इसलिए रही हूँ ताकि ये साफ़ करने से अच्छा है कि इसमें बहुत टाइम लग जाता है, तो इससे अच्छा मैं इसे मांज देती हूँ और मेरा काम जो है जल्दी आसान हो जाता है और जो मेरी गैस है वो भी साफ़ हो जाती है। मेरा रोज़ तो नहीं, मैं कभी कभार दूसरे तीसरे दिन में ये कर देती हूँ। देखिए गैस जो है मंज गई है और गैस को मैंने साफ़ कर दिया है। इसमें जो ये है थोड़ा बहुत जो कुछ जैसे गैस पे हम खाना बनाते हैं कुछ चिपक विपक जाता है ना, तो वो भी साफ़ हो जाता है मांजने से, ताकि जूने से जो है अच्छे से हम रगड़ के साफ़ कर देते हैं। और देखिए छोटा सा ये वाइपर लिया हुआ है और मैंने इसे पानी को इसे साफ़ कर देती हूँ और जो थोड़ी बहुत साफ़ सफाई रह जाती है वो मैं कपड़े से पोंछ के कर देती हूँ, ताकि ये जो है सूती कपड़े से ये होता है ना कि पानी अच्छी तरह सोख लेते हैं। अब क्या है ना कि अब पानी थोड़ा बहुत भी रह जाए तो पानी से बहुत ठंड है, तो इसलिए थोड़ा सा डर डर भी लगता है कि पानी में ना हाथ डालें, तो इसलिए डर, इसलिए पूरा सुखाना ज़रूरी होता है हर चीज़ को। और मैंने सिंक विंक जो है मांज दी है और ये जो टप है छोटा सा इसे मैं बाहर ही रखती हूँ ज़्यादातर, क्योंकि जैसे छोटे चाय वगैरह के बर्तन होते हैं तो वो भी साफ़ करने होते हैं। चाय वगैरह के बर्तन हो जाते हैं तो इसमें थोड़े से पानी में काम हो जाता है। एक छोटी सी ऐसी बाल्टी ली हुई है, उसी में पानी गर्म कर लेती हूँ और जो मेरा काम है वो हो जाता है। और इसीलिए ऊपर इसलिए रखती हूँ मशीन के, क्योंकि धैर्य छोटा है, फिर वो इधर उधर डालता रहता है, इधर उधर फेंकता रहता है।
देखिए पर्दों को इसलिए लगा के रखती हूँ क्योंकि आपको तो पता ही है कि हवा बहुत आती है और ठंड बहुत एकदम ठंडा पूरा फ्लोर ठंडा हो जाता है। तो इसीलिए मैंने इसमें पर्दे को हमेशा लगा के रखती हूँ। अब मैं लगाने जा रही हूँ झाड़ू। अब साफ़ सफाई करने के बाद उसके बाद मुझे बच्चों को बारह बजे ट्यूशन भी भेजना है, क्योंकि अब मैंने आपको बताया था कि बच्चों का ट्यूशन मैंने बारह बजे का इसलिए करवा दिया है क्योंकि दो बजे थोड़ा बहुत लेट हो जाता है, तो अब इसीलिए मैंने बच्चों का ट्यूशन बारह बजे करा दिया है। अब देखिए झाड़ू लगा रही हूँ मैं, झाड़ू लगाने के बाद मैं लगाऊँगी पोछा। कपड़े आज मैं नहीं धोऊँगी, मतलब धोऊँगी लेकिन दोपहर में धोऊँगी। देखिए यहाँ देखिए बच्चे जो हैं लेटे हुए हैं और काव्या, उर्वी और धैर्य तीनों लेटे हुए हैं। ये देखिए धैर्य चिल्ला रहा है, लेकिन मैंने इसको म्यूट कर दिया था <laughs> क्योंकि क्योंकि इसकी चिल्लाता है तो बहुत तेज़ चिल्लाता है। और ये देखिए यहाँ देखिए धैर्य फ़ोन को उठाने के लिए भाग रहा है। ये फ़ोन जो है मैंने रखा हुआ है, लेकिन बीच में थोड़ा गैप है तो इसलिए ये आ नहीं पा रहा है। ये बार बार इस फ़ोन को जो है मांग रहा था कि मुझे दे दो फ़ोन। और ये देखिए इसको शायद नींद भी आ रही थी, लेकिन मैंने इसको दूध दिया था निप्पल में करके, लेकिन ये पिया, पी लिया इसने, लेकिन ये सोया नहीं। और तब मैं इसके पास लेटूंगी मैं तभी ये सोएगा, और इसीलिए ये सोने के लिए कर रहा था। और देखिए फिर उसके बाद मैंने लगा दिया है, मैंने पोछा शुरू करना, पोछा लगाना शुरू कर दिया है। अब फिर भी वो फ़ोन को बार बार वो वो वहाँ पे रखे हुए हैं फ़ैन वगैरह, नाश्ता वगैरह, तो उनको बार बार कह रहा था, वो खाता है नहीं और सारा बखेर देता है, सारा बखेर देता है सारा, तो इसलिए मैंने इसको दिया नहीं। और ये खा, अगर ये खा ले तो मैं इसे दे भी दूँ, लेकिन ये खाता नहीं है। सुबह के टाइम भी इसने सारा इधर उधर बखेर दिया था, सारा फ़ैन जो है तोड़ के चूरा चूरा करके फेंक दिया था। अब देखिए मैं लगा, पोछा लगाने में थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि पोछा जो है एक बार, एक की जगह दो दो बार लगाना पड़ता है, क्योंकि फ़र्श में चमक तभी आती है जब हम अच्छे से पोछा लगाते हैं। और इसीलिए मैंने पोछा जो है, मैं पोछे में बहुत टाइम देती हूँ, पोछा अच्छे से लगाती हूँ। यहाँ देखिए काम जो है मेरा ख़त्म हो चुका है और मैंने नहा लिया है और नहा के आ गई हूँ मैं। अब मैं थोड़ा सा करूँगी मेकअप और उसके बाद मैं पहनूँगी स्वेटर। मेकअप।
ये देखिए मेकअप जो है मेरा हो चुका है और मैं अब बना रही हूँ बाल, क्योंकि बाल सुबह ही एक टाइम हो जाते हैं, फिर उसके बाद तो पता नहीं लगता कब क्या टाइम होगा। देखिए अब मैंने स्वेटर जो है पहन लिया है। तो आपको लगता है ना कि मतलब नहाते हुए, नहाते ही सबसे पहले स्वेटर और जुराब की याद आती है, क्योंकि बहुत ठंड हो रही है अब, इसीलिए फिर आज मैं नहाई भी लेट हूँ दिन में, मैं तो सुबह ही नहा लेती हूँ, लेकिन आज मैं नहीं नहाई क्योंकि बहुत दिनों से, कई दिनों से तबीयत मेरी ख़राब हो रखी है। हाँ देखिए मैंने उर्वी kavya का जो है आज मुँह ही धुलवाया है, क्योंकि मैंने इनको कल नहलाया था और आपको जैसे पता है कि ठंड बहुत है तो बच्चों को रोज़ रोज़ नहलाना सही नहीं है। तो ये देखिए ये मेरी जिठानी की लड़की है और ये कभी-कभी आ जाती हैं, दोनों जुड़वा हैं ये। मैंने इनकी एक वीडियो भी डाली थी, आपने शायद नहीं देखी होगी। ये दोनों जुड़वा बहनें हैं और ये जो धैर्य है ये इस पर बहुत खेलता है, इसको बहुत वो करता है। और ये देखिए, और मैंने अब उर्वी को, उस kavya को तैयार कर दिया है और उसको बोल दिया जा तू जूते पहन ले।
अब मैं बना।
आ रही हूँ उर्वी की चोटी, क्योंकि चोटी ना बनाऊँ और मुंह साफ़ कर दूँ, मुंह धुलवा दूँ तो फिर भी बच्चा लगता नहीं है साफ़ सुथरा, तो इसलिए मैं दोबारा से चोटी उसकी बना रही थी और दोबारा से मैंने चोटी इसकी बना दी। इसके बाद ये जाएंगे ट्यूशन। ट्यूशन छोड़ने के लिए इनके बाबा चले जाते हैं तो और लेकर भी वो आ जाते हैं। वो क्या है ना, धैर्य को सुलाने के चक्कर में मैं धैर्य को अकेला नहीं छोड़ के जा सकती और धैर्य नीचे रहता भी नहीं है, तो इसीलिए बच्चों को उनके बाबा छोड़ के आ जाते हैं। अब इसीलिए मैंने <clears throat> उनको बोल दिया था कि जाओ तुम लोग बाबा, उनको खाना मैंने पहले ही खिला दिया था जब मैंने, क्योंकि खाना आज पहले बना दिया था और मैं जैसा कि बताइए आपको खाना मेरा सुबह बन गया था, तो मैंने इसलिए मैं इसको समझा रही थी कि जो काम है वो कैसे करना है। खाना जो है इन्होंने पहले ही खा लिया था, क्योंकि जब मैं हस्बैंड जी का खाना बनाती हूँ तो एक दो रोटी फालतू इसलिए बनाती हूँ क्योंकि बच्चों का पता नहीं होता वो किस टाइम मांगते हैं। तो और उर्वी ने खाना मांग ही लिया था, तो पहले ही उनकी मम्मी मुझे रोटी दे दो, खाना दे दो, और इसीलिए मैंने उसको खाना दे दिया था। और दोनों बच्चे खाना खा चुके हैं। और धैर्य जे देखिए जो अब सोने के लिए इतनी ज़िद कर रहा है, तो मैं इसके लिए दूध लेने गई हूँ। और ये अब ये सोचता है कि ये देखो जुराब भी अपने आप उतार देता है, अब इतना बड़ा हो गया है कि मतलब जुराब उतार के खींच के और उतार देता है। और ठंड इतनी हो रही है, अब बताइए मैं इसको कब तक ऐसे रखूँगी, नीचे भी नहीं उतारा मैंने, इसलिए इसे बेड पे ही रखा है सुबह से। अब देखिए मैं इसको दूध दूंगी, ये दूध पिएगा और अगर इसे सोना होगा तो ये सो जाएगा, वरना अगर भूख लगी होगी तो ऐसे ही छोड़ देगा। तो अब देखिए मैंने इसको दूध दे दिया है और मैंने उर्वी को और kavya को आ, समझा दिया अच्छे से कि बाप बाबा के साथ ट्यूशन जाना, और <clears throat> बच्चे ट्यूशन जाएंगे और उसके बाद ही मैं तो कुछ खाना पीना कर सकूँगी। मैं सोच रही हूँ ये भी सो जाए तो मैं थोड़ी सी फ्री हो जाऊँगी, लेकिन मुझे लगता नहीं ऐसा होगा।